वेल, तुमने कभी नोटिस नहीं किया होगा लेकिन बेन टेन के यूनिवर्स में बेन टेन की जो हमें ओमनिट्रिक्स देखने को मिली है और इसके अंदर जो मास्टर कंट्रोल देखने को मिला ये बेन टेन के यूनिवर्स की सबसे बड़ी प्रॉब्लम बन गई थी। इसके अलावा बेन टेन का जो हमें सेलेस्टियल सेपियन दिखाया गया था ये भी बेन टेन यूनिवर्स के लिए काफी बड़ी प्रॉब्लम बन गया था। और आखिर मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ इसके बारे में आज की हमारी इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं डिटेल में। तो अगर आप लोग भी ये जानना चाहते हो कि बेन टेन के यूनिवर्स में ऐसा क्या हुआ था कि जिसके चलते Omnitrix Ka Master Control Ben 10 की सीरीज के लिए शराब बन गया था और बेन टेन का जो सेलेस्टियल सेपियन यानी कि एलियन एक्स है ये बेन टेन यूनिवर्स को आगे नहीं बढ़ा पा रहा था। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलते रहें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना ताकि आप लोग के पास नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाए और आप लोग वीडियो को सबसे पहले देख पाए। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वेल, मैंने ऐसा क्यों बोला कि मास्टर कंट्रोल बेन टेन के यूनिवर्स के लिए काफी बड़ी प्रॉब्लम बन गई थी, तो इसके पीछे का रीजन ये था कि बेन टेन क्लासिक में जो हमें बेन टेन के एलियंस देखने को मिले थे वहां पे हमें सिर्फ टेन एलियंस की लिस्ट देखने को मिली थी और बेन टेन जब उनकी बॉडी में ट्रांसफॉर्म होता था उस टाइम पे ये बंदा दस मिनट से ज्यादा टाइम के लिए एलियंस की बॉडी में ट्रांसफॉर्म नहीं हो पाता था, जिसके चलते हमें देखने को मिलता था कि कभी कभी बैटल के दौरान ही बेन टेन की जो वॉच है उसकी बैटरी लो हो जाती थी और बेन टेन को कुछ प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता था, जिसके चलते बेन टेन की जान भी जा सकती थी। और ये चीज हमें काफी बेटर भी लगती थी। और कुछ लोग ये बात मानते हैं कि जब भी बेन टेन की वॉच की बैटरी लो होती थी उस टाइम पे बेन टेन के फैंस के दिलों की धड़कन भी काफी तेज चलने लग जाती थी, क्योंकि उनको पता है कि उस टाइम से ही बैन का जो है बुरा टाइम स्टार्ट हो जाता है। और ये चीज कहीं ना कहीं फैंस के दिल में इंटरेस्ट बना के रखती थी कि बैन के साथ आगे क्या होगा। लेकिन आने वाले टाइम में हमें देखने को मिलता है कि मास्टर कंट्रोल इंट्रोड्यूस करा दिया गया था, जिससे हमें पता लगता है कि बैन की वॉच में कितने ज्यादा एलियंस मौजूद है जिनके पास अलग अलग पावर है और वो कुछ भी कर सकते हैं और बेन टेन इसका यूज करके कुछ भी कर सकता है, क्योंकि बंदा पूरी लाइफ के लिए बेन टेन जो है किसी भी एलियन की बॉडी में ट्रांसफॉर्म रह सकता है पूरी लाइफ के लिए। लेकिन ये चीज जानने के बाद आप लोग को भी काफी हैरानी होगी कि बेन टेन का जो मास्टर कंट्रोल है यही चीजों को सिंपल बना देता है, जिसकी वजह से बेन टेन के शो को देखने में ज्यादा इंटरेस्ट नहीं आता। और ये चीज कई सारे फैंस ने नोटिस की थी और कई सारे लोगों ने इसको फेस भी किया था। आप लोग नीचे कमेंट करके मुझे बताना कि आपको लगता है कि मास्टर कंट्रोल जो है बैन के पास होना चाहिए या फिर नहीं। इसके अलावा बात कर लीजिए सेलेस्टियल सेपियंस के बारे में, तो बेन टेन के यूनिवर्स में सेलेस्टियल सेपियंस को गॉड दिखाया गया था, लेकिन एलियन के तौर पर इंट्रोड्यूस कराया गया था, जिनके डीएनए को बेन टेन की जो वॉच है उसने स्कैन कर लिया और बेन टेन सेलेस्टियल सेपियन की पावर को होल्ड भी करता है। ये बंदा यूनिवर्स को क्रिएट कर सकता है, यूनिवर्स को डिस्ट्रॉय कर सकता है। इससे ज्यादा पावरफुल कैरेक्टर बेन टेन के यूनिवर्स में मौजूद नहीं है और मौजूद है भी तो बेन टेन की वॉच के अंदर मौजूद है, क्योंकि बेन टेन के सेलेस्टियल सेपियन से पावरफुल एलियन बेन टेन की वॉच के अंदर ही मौजूद है, जो कि तीन एलियन है। अब यहाँ पे देखने में लगता है कि बेन टेन जो है किसी को भी नॉकआउट कर सकता है अपने सेलेस्टियल सेपियन का यूज करके, यहाँ तक कि बेन टेन ओमनीवर्स में इस बंदे ने सेलेस्टियल सेपियन की पावर को यूज करने की परमिशन भी ले ली थी, जिसकी वजह से बेन टेन के शो को देखने में ज्यादा मजा नहीं आता था, क्योंकि बंदा किसी भी पावरफुल कैरेक्टर को नॉकआउट कर सकता है। अगर इस बंदे के पास ऑप्शन नहीं बचेगा उस टाइम पे सेलेस्टियल सेपियन की बॉडी में इजिली ट्रांसफॉर्म हो जाएगा और बेन टेन जो है इजिली नॉकआउट कर सकता है किसी भी कैरेक्टर को। और इसी की वजह से आप लोग बोल सकते हो कि बेन टेन के यूनिवर्स में कहीं ना कहीं एलनेक्स भी बेंटन के लिए काफी बड़ी प्रॉब्लम बन गया था, क्योंकि बेंटन के शो को देखने में बेंटन ओमनीवर्स में तभी हमें ज्यादा मजा नहीं आ रहा था, क्योंकि बेंटन ओमनीवर्स में बेंटन ने यूनिवर्स के खत्म होने के बाद यूनिवर्स को दोबारा से रिक्रिएट कर दिया और ये बंदा एक एपिसोड में बिना परमिशन के भी एलियन एक्स की पावर को यूज कर लेता है। तो ये थे वो रीजन जिसके चलते मास्टर कंट्रोल और बैन का जो सेलेस्टियल सेपियन है वो कहीं ना कहीं बेंटन के शो को बेकार फील कराते हैं और हमें देखने में इससे ज्यादा इंटरेस्ट नहीं आता। और ये चीज सिर्फ बेंटन के साथ नहीं होती बल्कि वन पंच मैन के साथ भी होती है, क्योंकि अपने यूनिवर्स में वो मोस्ट पावरफुल कैरेक्टर है जिसकी वजह से कोई भी कैरेक्टर ऐसा बचता ही नहीं है जो कि वन पंच मैन को टक्कर दे पाए। और सेम चीज हमें बेंटन के साथ भी देखने को मिलती है। बाकी ये कुछ फैंस का ही मानना है, आप लोग नीचे कमेंट करके मुझे बताना कि इस पे आपके क्या थॉट्स है। और अगर आप लोग को वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियो देखने को मिलती रहे। तो चलिए फिर मैं मिलूंगा आपसे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।